वर्ष 2023 में आंवला एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा, यानी कि आमलकी एकादशी का व्रत, और इसकी पूजा विधि क्या होगी, इन विषयों को लेकर आज की वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें और जो नए व्यूअर्स चैनल पे हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं आंवला एकादशी के संबंध में। पद्म पुराण के अनुसार आमलकी एकादशी का व्रत करने से सैकड़ों तीर्थ दर्शन के समान पुण्य प्राप्त होता है। समस्त यज्ञों के बराबर फल देने वाले इस आमलकी एकादशी का व्रत करने से व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है। जो लोग आमलकी एकादशी का व्रत नहीं करते, वह भी इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु को आंवला अर्पित जरूर करें और स्वयं भी खाएं। शास्त्रों के अनुसार आमलकी एकादशी के दिन आंवले का सेवन करना बहुत लाभकारी होता है। इस दिन सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्म व स्नान से निवृत्त होने के बाद भगवान विष्णु का ध्यान करें और इस व्रत के निमित्त संकल्प जरूर लें। व्रत संकल्प के बाद भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए और घी का दीपक जलाकर विष्णु के मंत्र या विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए। पूजा के व्रत के बाद आंवले के वृक्ष के नीचे नवरत्न युवक कलश स्थापित करना चाहिए। अगर आंवले का वृक्ष उपलब्ध नहीं है तो आंवले के फल का भगवान विष्णु को प्रसाद के रूप में चढ़ाना चाहिए। आंवले के वृक्ष में धूप, दीप, चंदन, रोली, पुष्प, अक्षत आदि से पूजन कर कर उसके नीचे किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मण को भोजन कराना चाहिए। अगले दिन द्वादशी का स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु के पूजन के बाद जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मण को कलश, वस्त्र और आंवले का दान जरूर करना चाहिए। इसके बाद ही भोजन ग्रहण कर उपवास को खोलना चाहिए। वर्ष 2023 में आमलकी एकादशी का व्रत 3 मार्च 2023 को शुक्रवार के दिन रखा जाएगा। अगर आमलकी एकादशी के पारण मुहूर्त की बात करें तो 4 मार्च 2023 को सुबह छह बजकर तैतालीस मिनट से सुबह नौ बजकर तीन मिनट तक, यानी कि दो घंटा उन्नीस मिनट की अवधि में आमलकी एकादशी का पारण करना चाहिए। तो वर्ष 2023 में होने वाले इस आमलकी एकादशी व्रत के संबंध में यह महत्वपूर्ण जानकारी थी। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।